मश्कार दोस्तों आज मैं बता दूं गयलोज सरकार की मंत्री मंडल और केबिनेट की बैठक हुई जिसमें एहम फैसले लिएगे मैं बता दूं मंत्री मंडल में युवाओं, कार्मिकों और उद्मियों के हितों के लिए एहम नरने लिए साथी सारवजनिक जवाब देही, पारदर्शिता और जनहित संतुष्टी के लिए अथोरिटी के गठन को भी मंजूरी दी है जी हाँ दोस्तों, माननीय मुख्य मंत्री के देखस्ता में सनिवार को मुख्य मंत्री आवाश पर राजय मंत्री मंडल की बेठक का आयोजन हुआ बेठक में प्रदेश के युवाओं के हितों को लेकर अनेक फैसले लिए इसमें जहां EWS के आयोशीमा में छूट के प्रावदानों में चार सेवानियम को जोड़कर राजगे न्यूक्ती के रास्ते खोले गए वहीं पंचायत राज LDC भरती 2013 के 4,000 पदों को भरने की कारवाई आगे बढ़ाकर और सीथलन देकर राजगे न्यूक्ती का इंतजार कर रहे यूवाओं को शोगात यहां पर दी गई है मतादू पंचायत राज LDC भरती का जो विस्तरत विब्रन है वीडियो के थोड़े से पार्ट में आगे आपको देखने को मिलेगा मंत्री मंदल ने राजस्तान सोशल एंड फरपॉर्मेंस ओडिट के ओडिट अथोर्टी के घठन सहीद रक्षा कारिमिकों के आश्रितों के नवीन न्यूक्ति नियम जारी करने रास्तान हस्त सिलिप निती 2022 जारी करने पहले सोन वील्स ट्रेन को ओप्रेशन एंड मेंटेनिंस मोडल के अंतरकत संचालित करने रास्तान इंस्टिटूट ओफ एडवांस लर्निंग को कंपनी अधिनियम में स्थापित करने भरतपूर मेडिकल कोलेज का नाम सुरुगिय स्री जगनात पाड़िय के नाम पर करने थता विबिन सेवा नियमों में संसोधन को लेकर कई एहम निरने लिए मैं बतादू पंचाय तिराज LDC बरती 2013 के काफी लंबे समय से अभरती इंतजार कर रहे थे कि इनको नियुक्ति मिले मैं बतादू सरकार द्वारा और दो बार गोशना के बावजूद भी आज रंग तक नियुक्ति प्रक्रिया यहां पर समस्रू नहीं हुई इसी को लेकर करीब 4,000 पदों पर नियुक्ति देने को लेकर आज केबिनेट की बैटक में इसको हरी जंडी मिल गई है अब काम रहा कलेंडर जारी करने का साथ ही मैं बतादू नियुक्ति प्रक्रिया में जो वेटिंग लिस्ट जारी होगी जिसमें जो पहले भैरती का जो वेटिंग लिस्ट जारी होगी करीब 4,000 पदों पर जोइनिंग दी जाएगी रास्ता ने शोशल यंड फर्पॉर्वेंस ओअधिट आतोर्टी का गठन की मंजूरी दी है मैं बता दू मंतरी मंदल ने राजस्तान सोशल और फर्पॉर्वेंस ओडिट आतोर्टी के गठन क प्रस्ताव को मंजूरी दी है इस निर्णे से राज्य की जनकल ल्यानकारी योजनाओं में सारवजनेक जवाब देगी के साथ पारदर्शिता जन सहबागीता जन संतूष्टी वगुणोत्ता सुनिश्चित हो सकेगी राजगे विभागों थता उफक्रमों व योजनाओं व कारेक्रमों को लागू करने वाली अन्य अजन्सी के कारे निश्पादन का आंकलन भी हो सकेगा योजनाओं का लाब जरूरतमंद लाभारतियों तक और अधिक सहज और शुगमता और शमाइबत तरीके से पहुँचेगा मवतादू अधोरिटी में चिकिश्यक, इंजिनियर, आर्किटेक, सांखे कीविद, अर्दसास्त्री, प्रोपेशर, सूसना तकनिक विश्चेशगे, कर विश्चेशगे, पी एफम विश्चेशगे, अन्य वीविन डोमेन विश्चेशगों को आवशिक तानुशार रखा जाएगा, तो मवतादू अब सोश्यल एंड फर्फॉर्मेंस ओडिट के लिए भी भरती यहां पर आएगी, यूओं को रोजगार मिलेगा, रास्तान हस्त सिल्प निती 2022 जारी, हाँ प्रमप्रागत हस्त सिल्पों को यहां पर बढ़ावा मिलेगा, तो यहां पर नई हस्त कि स्रेडी में अब आने लग गए हैं, मंतरी मंडल ने राजस्तान सहीद रक्षा कार्मिकों के आसरितों के नियमों में एहम संसोदन कर राहत परदान की है, रास्तान सहीद रक्षा कार्मिकों के आसरितों के नियम दोहजार अठारा को निरस्त कर नए नियम राजस्तान सह हीद रक्षा कार्मिकों की आश्रितों की न्यूक्ति नियम 2022 को स्विक्रिती प्रदान की है मैं बता दूँ नए नियम 2022 लागू होने के बाद पुराने जो नियम है 2018 वो निर्ष्टियां पर कर दिये हैं अभी तक 15 अगस्त 1946 से लेकर 31 दिसंबर 2017 की अवदी में शहीदों के एक आश्रित को राजगे सेवा में नियोजित करने का प्रावदान है इसे बढ़ा कर 31 दिसंबर 2021 तक की अवदी कर दी गई हैmer定 इसमे नियोजित के युद में सहीद हुए जवानों के परीजनों को भी लाब मिल से गेगा वहीं अब कुट्ण के सदेश्य' के रूप में सहीद की पत्नी, पुत्र, दतक पुत्र, पुत्री, दतक पुत्री, पुत्र, दतक पुत्र, पुत्री, दतक पुत्री के साथ, नवासा, दतक नवासा, नवासी, दतक नवासी, और सहीद ऐ विवाइत होने पर, भाई या भेन, और भाई का पुत्र, या पुत्री, भेन का पुत्र या अख्शपांसं यहां पर किया है जिससे अब अधिक संक्या में सईद के परिवार के जो लोग हैं वो यहां पर अनुकमपात्मक नोकरी सेवा मंत्राले शेवा और चतुर्शनी की सेवा सीधी बरती पे लेवल एक से दस की पदों पर न्यूपती मिल सकेगी अब बात करते हैं पंचाइट राज लडिसी बरती 2013 के जो पद हैं वो करीब 4000 पदों पर भरती अब भरे जाएंगे मंत्री मंडल ने आज इसकी अप्रू बड़ा ने लिया है जिला परिशतों द्वारा राजस्तान पंचाइट राज के प्रावदानों के अनुशार भरती आयोजित की गई थी वर्ष 2017 में बंद भरती प्रक्रिया को अब फिर से शुरू किया जा रहा है अब 2013 की वरियता सूची के अनुशार वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी और पदों को बढ़ने की कारवाई के लिए प्रक्रिया निर्दारित करने और वांचित सीतलन के फ्रस्ताव का अनुमोदन बैठक में आज कर दिया गया है मैं बता दूँ पंचाइट राज लडिसी बरती 2013 के सेस्राइट 10,029 पदों में से माननिय मुक् अप्रोल देदी है ती वांचित ओप्रक्रिया है उसके फ्रस्ताव का भी अनुमोदन यहां पर कर दिया वह array अब मंद्र मंदल ने आरदि整 कमजूर यानि की ये डबलोस के अभेर्टियों को राहत परदान की है आवेद की अधिक्तम आयू श्रीमा में छूट में चैसरेजार सेवानिमों को सामिल करने पर महुड लगाई है रशस्तान विष्ञंबभण भावन चूत मिलेगी इससे आयू श्रीमा पार करचु के EWS अभेर्टी को भी आयू श्रीमा में लाब मिलेगा साथ ही आप देख सकते हैं वर्ष 2021-22 के बजट में माननी मुख्यमंद्री मोदाय अशौक जी गैलो द्वारा EWS को अन्य आरक्षित वर्गों के शमान आयू में छूट दिये जाने की गोशना की थी इसमें EWS के पुरुष अभेर्टियों को पांच और महिला अभेर्टियों को दस वर्ष की छूट का प्रावदान किया गया है अन्य राजे और केंदर में कार्यत पदक विजयता कार्मिकों को भी मिलेगा राजे प्रोटेक्शन तो मैं बता दूँ राज़तान मंत्री मंदल ने राज़तान आउट अप्टर्न अपॉंट्मेंट्टू स्पोर्ट्स मेडल विनाश रूल्स 2017 में संसोधन किया है इसमें राज़तान राज़े के निवासी जो खिसी अन्य राज़े अत्वाक के अंदर सरकार के अधिकारी और क्रमचारी हैं उन्हें खेलों में पदक जीतने पर राज़े में पे प्रोटेक्शन यहाँ पर मिलेगा साथी आप देख सकते हैं विदान सभा सचिवाले में पर्मुक अनुसंदान संदर वदिकारी के पदोनती इसमें जो नियंमें संसोधन की आपर किया है मंत्री मंदल ने राजस्तान विदानसभा सचिवाले के अनुवेक्षन यह संदर्व शाखा के परमुक अनुसंदान यह संदर वधिगारी पेलेवल एल अठारा के पद पर पदोनती समन्दी जो प्रस्ताव वाउश का अनुमोधनी आपर किया है साथी विश्राम भवन परबंदक के पचास परशेंट जो पद है अब सीधी बरती से बरे जाएंगे आप देख सकते हैं मंत्री मंदल ने विश्राम भवन राज्य अधिनस्ताइश सेवारियम 2022 के प्रारूप का अनुमोधनी आपर किया है इस निर्ने से सरकिट हाउस परबंदन के पचास परशेंट जो पद हैं वो सीधी बरती से और पचास परशेंट पद पदोनती से बरे जाएंगे इससे सीधी बरती के पदों में वर्दी होगी और यूओं को रोजगार के आउश्र उपलब दोंगे वर्तमान में राज़तान विश्राम भवन सेवानियम 2019 में परबंदक के 75% पदोनती से और 25% सीधी बरती से बरे जाते हैं तो अब मावतादू 50% सीधी बरती से और 50% जो पद हैं वो परमोशन से बरे जाएंगे विश्राम भवन परबंदक के पद पुना न्युक्त सेवा निवरत कार्मिकों को मूल वेतन पर मिलेगा आयचारे मंतरी मंदल ने राज़तान सीविल सेवा पेंशन नियम 1966 में संसोधन करते विए कार्मिकों के हितों में एहम फैसला यहाँ पर लिया गया है अब सेवा निवरत अधिकारी और क्रमचारी जो हैं जिनकी पे माइनस कमिशन पे माइनस पेंशन के अधार पर फूलन न्युक्ति की जाती है अब उनको हरे सेवा निवरत की दिरांग को उनके द्वारा प्राप्त किये गए अंतिम मूल वेतन पर दिया जाएगा साथ ही उ माविद्याले भरतपूर का नाम स्री जगनात फाडिया चिकश्या माविद्याले भरतपूर यहां पर किया गया है साथ ही पहले सोन वील का संचालन ओंड एम मोडल पर किया जाएगा तो दोस्तों आज मैं बता दूं गैलोप केबिनेट ने काफी एहम देने लिए लिए है मैं बता दूं करीब 4000 यूओं को रोजगार दिया गया है कि यूओं कार्मिकों मुद्मियों और सारवजरेंग जवावदेई और पारदाश्यता सुनिष्ट करने के लिए रासान शोशल एंड फरफॉर्मेंस ओडिट का घठनिया पर किया है रासान हस्त सिलपनिती 2022 यहां को अनुकंपात्मक न्यूक्ति में राहत दी गई है नवासा नवासी भाई बैन के पुत्र उनके पुत्र पुत्री को भी आश्रित की स्रेणी में सामिल किया है पंचाई तिराज लडिसी बरती 2013 के 4000 पदों पर न्यूक्ति का जो रास्ता है वो शाफ यहां पर किया गया है इजन्डी यहां पर दी गई है इडबलो एश को रहत दी गई है से चार सेवनियम में में अधिक्तम आयूशिमा में छूट यहां पर दी है पदक विजयताओं को राज्य पे प्रोटक्शन का लाव यहां पर दिया जाएगा रास्तान शजविदान सभा में परमुक 50% जो पद हैं आप देख सकते हैं उनका नुमदन पदोनती का नुमदन किया है विश्राम भवन परबंदक के 50% पद शीदी बरतिशे और 50% पद पदोनती से बरे जाएंगे पूना न्युक्ति सेवानिवरत कार्मिकों को मूल वेतन पर रहचारी मिलेगा कंपनी अधिनिय चार हजार पदों पर बढ़ती आंपर की जाएगी पंचाइज राज लडिसी के शेस रहे 10,39 पदों में से काफी लंबे समय से बेरोजगार नुक्ति की आस लगाए बैठे थे अब बतादू मंत्री मंदल की महोड लगने के बाद पंचाइज राज लडिसी बढ़ती 2013 की अब भेरतियों में खूसी की लहर है वीडियो फसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना नहीं बुलिए आपके अपनी यूटूब जैनल राज्तान विरोजगार चात्रशंग को सब्सक्राइब करना है दानिया दोस्तों